हाई अब्रिवान वेल्कम बेक टो मैं चानल देखिए आज मैं बहुती खुपशुरा डीजन लेखे आई हूँ ए डीजन आप किसी भी प्रोजेट पे डाल सकते कार्डिगन स्वेंटर बेबी स्वेंटर फ्रोग जाकेट किसी भी प्रोजेट पे डाल सकते रंग साथ पे इसा देखता है एस विटर जोस्ट शिस्टिन रोज काया डीजन है इस डीजन को बनाने के लिए नाइन मॉल्टिपल में फंदल देना है प्लस टू करना होगा मॉल्टिपल आफ नाइन प्लस टू इसमें मैंने नाइन मॉल्टिपल करके 18 प्लस टू कर लिया है टोटल 20 कर लिया है फर्स्ट रोग एक फंदा ऐसे स्लिप कीजिए आप एहां से रिपीट पैटन इस्टर भुआ है यान पर करना है आप दो पंदा स्लिप कीजिए एक दो अब या स्लिप कीजिए आप दो पंदा को एक भंदा बनाना आए पीछे के साइर से आप पांच भंदा सीधा एक दो आप दो पंदा को एक भंदा बना रहा है सीधी की साइर से आपको एक फंदा छोड़के एहां से एहां तक एक घिजण खतम हुआ है आपको एह रिपिट करना है बार बार यानुबर दो पंदा को एक भंदा बनाना है पीछे के साइर से पांच भंदा सीधा दो पंदा को एक भंदा बनाना है एह रिपिट करना है आपको यानुबर दो पंदा सिलिप कीजिए अब ये दो फंदा को एक फंदा बनाना है अब पांच फंदा सीधा एक दो टीन चार एक फंदा को एक फंदा बनाना है स्यधी की सरथ अब लास्त में एक फंदा सीधा बनाना है यानुबर कीजे और एक फंदा सीधा फर्स्ट hel dugan की कम्प्लीड हो और सेकें रो सेकें रो साब ulब बनाना है सेकंड रो भी सौब उल्टा बुनके कम्प्लीट होगा है थार रो एक फंदा ऐसे चलिप कीजिए आप इहां से रिपीट पैटन इस्टार हुआ है एक फंदा सीधा यानवड करना है एक बार अब यह दो फंदा से लिप कीजिए अब यह दो फंदा गूँ एक फंदा बनाना है फीछे किसार चैंग अब तीन फंदा सीधा एक दो तीन अब यह दो फंदा को एक फंदा बनानाई सिधी की सार्चे अब यानवर करनाई आपको एक फंदा छोर के यहां से यहां तक एक डिजन कतम हुआ है एक फंदा सिधा बुनने है यानवर कीजिए दो फंदा को एक फंदा बनाई है पीछे के सार्चे तीन फंदा सिधा दो फंदा को एक फंदा बनाई है और यानवर कीजिए एई रिप्र करनाई आपको बारवा एक फंदा सिधा अब यानवर आवे दो फंदा को स्लिप बीचे एव 2 अब दो फंदा को एक फंदा बनाई पीचे की साइरचे अब तीन फंदा स्थीधा एव दो थीन आवे दो फंदा को एक फंदा बनाई यानुपर कीजिए ये लास्ट का दो फंदा सीधा बुलिए फोर रो भी बुन के कॉंप्लीर हो गया है आप फोर रो सब उल्टा बुनना है फोर रो भी सब उल्टा बुन के कॉंप्लीट हो गया है फीप द्रो तीन फंदा सीधा बुननी है एक दो तीन यानुपर कीजिए अब यहां से रिपीट पैटन शुरू हो गया है दो फंदा स्लिप कीजिए एक दो अबे दो फंदा को एक फंदा बनाना है पिछे कीशार्च एक फंदा सीधा अबे दो फंदा को एक फंदा बनाना है सीधी कीशार्च यानुपर कीजिए एक फंदा सीधा यानुबर कीजे, एक फंदा सीदा यानुबर कीजे, एक फंदा सीदा तीन बार तक एक रिपिर करना है यानुबर ए चार फंदा को छोरके एहां से एहां तक एक घिजान ख़ता मुवा है दो फंदा को एक फंदा बनाई है एक फंदा सीदा बुनी है दो फंदा को एक फंदा बंदा ये सिधी की साइज से यानुबर एक फंदा सिधा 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 एई रिपीर करना है आपको बार बार दो फंदा स्लिप कीची आपे दो फंद को एक फंदा बनाई एक फंदा सीधा अवे दो फंदा को एक फंदा बनाई यान पड़ कीजे ए लास्ट का तीन फंदा सीधा बनाई फिर दो तीन फिर दो भी भून के कम्प्रीट हो गया है और सीक्स रो सब उल्टा भूनना है सीक्स रो भी सब उल्टा भून के कम्प्लीट हो गया है और सेवन रो चार फंदा सीधा भूनना है एफ दो तीन चार अब यहां से रिपीट पैटर्न शुरू हो गया है दो फंदा स्लिप कीजिए एक दो फंदा को एक फंदा बनना आए अब आट फंदा सीधा एक दो तीन चार पांट छे साथ यहां से एहां तक एक दीजाइन खतम हुआ है दो फंदा को एक फंदा बनना आए आट फंदा सीधा बनना है एक रिपीट करना है आपको बारवा अब यह दो फंदा स्लिप कीजिए अब यह दो फंदा को एक फंदा बनना आए आप पांच फंदा सीधा एह दो तीन चार गाज़े 7 रो भी बुन के कॉम्प्लीट हो गया है और 8 रो, 8 रो साब उल्टा बुनना है 8 रो भी साब उल्टा बुन के कॉम्प्लीट हो गया है अब 9 रो 3 भंदा सिधा बुनिए 1, 2, 3 अब यहांसे रिपिट पैटर इस्टर हो गया है 2 भंदा सिधा बुनिए यानुबर कीजिए 2 भंदा सिलिप कीजिए अब यह 2 भंदा को 1 भंदा बनाने इछे की चाहिट से अब 5 फंदा सीधा 1 2 3 4 5 1, 2, 3 ए 3 फंदा को छोड़कर एहां से एहां तक एक टीजन ख़तम हुआ है या दो फंदा को एक फंदा बनाएं यानवर कीजे और दो फंदा को एक फंदा बनाएं और 5 फंदा सीधा एग रिपिट करनाएं आपको बार बनाएं दो फंदा को दो फंदा को एक फंदा बनाएं यानवर कीजे दो फंदा सीलिप कीजे अब ये दो फंदा को एक फंदा बनाएं अब ये लास्ट का तीन फंदा सीधा 1 2 3 9th row भी भूनके complete होगा है और 10 row 10 row सब उल्टा भूनना है 10 row भी सब उल्टा भूनके complete हो गया है 11 row दो फंदा सिधा भूनगी है एक दो अब यहां से repeat pattern शुरू हो गया है एक दो फंदा को एक फंदा बनाए यानुबर कीजिये एक फंदा सिधा इसे यानुबर कीजिये दो फंदा सिलिप कीजिये एक दो फंदा को एक फंदा बनाए आप तीन फंदा सिधा एक दो तीन यानुबर कीजिये एक फंदा सिधा बनाए यानुबर कीजिये एक फंदा सिधा बनाए यानुबर कीजिये एक फंदा सिधा बनाए यानुबर कीजिये और दो फंदा को एक फंदा बनाए और तीन फंदा सिधा बनाए यानुबर कीजिये एक फंदा सिधा बनाए यानुब यानबर कीजिये अब एक दो फंदा स्लिप कीजिये एक दो फंदा को एक फंदा बनाना है लास्ट में एक दो फंदा बचेगा एक दो फंदा उल्ट सीधा बुनना है 11 रोबी बुनके कम्प्लीट हो गया है अब टूभेल रो सब उल्टा बुनना है टूबल रोबी साब उल्टा भूनके कम्प्लीट हुआ है और 13 रो एक फंदा सिधा भूनिए अब इहांसे रिपीट पैटर्न शुरूब आये दो फंदा गो एक फंदा बनाई यानवर कीजे एक फंदा सिधा फिर यानवर कीजे एक फंदा सिधा फिर से यानवर कीजे एक फंदा सिधा तीन बार तक एक करना है यह आनुबर दो फंदा स्लिप कीजे एस स्लिप की आओ पंदा को दो फंदा को एक फंदा बनाना है पीछे के साइर से एक फंदा स्लिप एक फंदा को छोर कर एहां से एहां तक एक डिजन खतम हुआ है एही दिपिर करना है आपको बार में दो फंदा को एक फंदा मनाना है यानुबर कीजे एक फंदा स्थीधा यानुबर कीजे एक फंदा स्थीधा यानुबर कीजे एक फंदा स्थीधा अवे फिर से यानबर कीजे अवे दो फन्दा को स्लिप कीजे अवे दो फन्दा को एक फन्दा बनाना है और एक फन्दा सिधा 13 रो भी भून के कम्प्लीट हो गया है 14 रो 14 रो सब उल्टा बूना है 14 रो भी सब उल्टा बून के कम्प्लीट हो गया है और 15 रो एक फन्दा सिधा बुनी है अब यहां से रिपीट पैटन इस्टार हुआ है आट फन्दा सिधा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अब यहां दो फन्दा को एक फन्दा बनानाए सिधी के सायर्चे एक फन्दा को छोर्कोर यहां से एहां तक एक डिजान खथम हुआ है आट फन्दा सिधा बुननाए और दो फंदा को एक फंदा बनाना है यह रिपीट करना है आपको लाश्ट मेरे दस फंदा सीधा बुनना है फार बब दो दी साथ पाच चह रख जीड़, साफ ऊजर गोड़, साथ, तुल, साथ, Hareच क पात।, स्जीड़, स्ञूद मेरे शार अज्ड़ पात।, स्ई Après युट कि टूटिए दसका क्वड़ा है इसके फड़ा आट बनाना है जग़ा इस आदा है 8 9 10 15 रो भी बुन के कम्प्लीट हो गया है 16 रो 16 रो साब उल्टा भुनना है 16 रो भी साब उल्टा भुन के कम्प्लीट हो गया है दीखिए एर डीजाइन चौस्ट सिक्स्टिन रोस कायँ 16 रोस में ऐसा डीजाइन बनके आएगए आपको ही रीपीट करना है और फिर जरो ल। से शिक्स्टिन तक रीपीट करके जाना है जब ये बार बार रिपिट करेंगे तो ये डिजाइन ऐसा बनके आएगा ये बहुती सुन्दर डिजाइन है लास्ट में मेरे चैनल को लाइक, कॉमेंट, सेर और सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा ठैंक यू